हेलो एर्वन वेल्कम टू कॉंप्टिशन कम्मुनिटी के सीजी पेसी मेंस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मेरा नाम है सतिंद्र सिंग आज हम यहाँ पर जो टॉपिक हमने डिस्कुशन कम्मुनिटी पे 20 सेकेंड ओफ एप को जनरेट किया था जिसका नाम था फिजिकल डिवजन या 36 गड़ में भौतिक विभाजन उससे संबंदित कुछ हमने प्रशन वहाँ पर 7-8 प्रशन दिये थे उसके हैं यह एनलिसिस व सब्दों में बहुत अच्छा पकड़ भी बनती जाएगी तो यह कोशिश और यहां मेरी आसा है कि आप यहां पर और अधिक सदिक आंसर राइटिंग करेंगे और इसमें सहभागीता के साथ ही साथ दूसरों के आंसर को भी क्या करेंगे इवल्योट करेंगे ठीक तो कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने काफी अच्छा आंसर लिखा था मैंने रिव्यू किया और मैंने कुछ को कमेंट करने की कोशिश की थी सबको कमेंट करना इतना पॉसिबल नहीं हो पाता तो उनके नाम ऐसे हैं इंदर सिंधा अकांचा पांडे आशिस दुबे वेद प्रक उसकी तरह या जो भी आपको समझ में आता है वो जरूर लिखें कि धीरे धीरे ही क्या होगा आपको चीजें समझ में आएंगी और आप उस लेवल तक पहुंचने में सफल हो जाएंगे तो चलिए आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं चतिस गड़ में भौतिक वि जा सकते आंसर का स्कैलेटन कैसे होगा हम उन चीजों को समझेंगे क्योंकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा जो डीटेल हमने एफट्यार के समय कुछ वीडियो में बता है इसके साथ हमने मोबाइल कोर्स में भी इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया हुआ हुआ जो था वो प्रिलिंस के लिए ही था लेकिन वो प्रिलिंस में भी मेंस का फ्लैवर दे रहा है और उसमें काफी ज़्यादा डिटेलिंग फ्लोचार्ट एंड कनेक्टर्स के साथ उसको हमने क्या क्या इन बिल्डि किया चाहतीजगर का आपको मोबाइल कोर्स आपको हमारे वेब साइट पे एबलेबल है चलिए तो देखते हैं हम लोग भौतिक विभाजन के बारे में तो च्छतिस गड़ को भौतिक विभाजन यानि की भौतिक रूप से कितने भागों माटा गया यह सभी को पता है बेसिक है चार भागों में पूर्वी बगेलकन जस्पूर सामरी पाट महानदी बेसिन दंड कारनी का पठाट तो इसका अधार क्या इसका अधार है समुरुप भौतिक विसमताओं के अधार पर ठीक है जो भौतिक विसेस्ताय जो होती है ठीक है जो भौतिक विसेस्ताय होती है इसमें किस प्रकार से समुरूपता है यानि similarities in geographical features on the basis of that यहा जोग्राफिकल सी मैलेरेटीज होंगी उस पे बेस्ट क्या होगा आपका भौतिक विभाजन होगा और इसमें जोग्राफिकल क्या फीचर्स की बात करूं या भौतिक विसस्ताओं कि मैं बात अगर करूं तो वहां पे बहुत सी चीजें आ जाती है वहां की कोई एक इंपोर् होंगे कुछ गौण कारण होंगे कोई मेजर रिजन्स होंगे कुछ माइनर रिजन्स होंगे उन सब को मिला करी मैंने भौतिक विभाजन किया है जो चार प्रकार से होगा पूर्वी बगिल खंड जस्पूर सामरी पार्ट महान अधी बेसी और दंड कारण का पठार तो यह परसेंटेज बता जीजे 16.16 डिस्ट्रिक टोटल चार्ड डिस्ट्रिक पे और यहां पर किस प्रकार की रॉक्स या मिनरल्स मिलती है यह आपको पता होना चाहिए ठीक साथ ही साथ अगर मैं बात करूं जस्पूर सामरी पार्ट का तो सेम डाट आपको याद होना चाहिए म अगर कोशन पूचा एकस्प्रेंट इस्टन भगिलखन एस्टेन महानदी बेसिन एकस्प्रेंड दन कारने प्लेट यू तो आप वहां पर इनको लिखे इस टार्टिंग में चेक चलिए उसके बाद बात करते हैं इनके सब डिविजन की याद रखेंगे कोशन कभी कभी प पुर्वी बगल खेंड के प्राकरतिक प्रदेश यानि की नेचरल रिजन या इसे ही प्राकरतिक उपिभाजन या इसे ही नेचरल या फिजिकल सब डिविजन भी कहा जाता है तो याद रखेंगे कि पुर्वी बगल खेंड को और कितने भागों या बाटा गया है उसके ब पता है कि यह सारी चीज़ें आपको क्या है क्लियर हैं तो इस्टेंबगल खंट के कुछ पार्ट से हमने कोश्चन दिया जस्पुर सामरी पार्ट का पता है कि आपके सारे टॉपिक कवर हो जाए इसी के साथ ही अब यहाँ पर मैंने धरातली विशमताहों के अधार पर बात किया तो धरातली विशमता मतलब सीधी सी बात है वहाँ का जियो लॉजिकल स्ट्रक्चर कैसा है ठीक सांती सांत वहां की जो फिजियोग्राफी वो कैसी सिर्फ यह दो रिजन्स पर हम यहां पे धरातली विशमताओं के अधार पर ही बाटते हैं जैसे कि हमारे यहां है पहाडी छेत्र, मैदानी छेत्र, पठारी छेत्र और पार्ट छेत्र यह चार चीजे डिफाइन करनी ह और इन चारों से मान लो इसमें कोई पाठ है, पहाड है, मैदान है, उसको निकाल के आपको यहां लिख देना है, पाठ प्रदे से उसको यहां पर लिख देना है, महा नदी बेसिन वाले एरिये में अगर कोई पहाडी मैदानी है तो उसको इस तरह से सभी में क्या कर देना बाइफर्केट कर देना है चीज वही है कोशन अलग पूछ सकते हैं पहला कोशन पूछेगा सम्रूप भौतिक विसस्ताओं के अधार पर दूसरा भूलेगा धरातली विसमताओं के अधार पर करेक्ट होती बात यहां था चली इसके साथ ही हम आभी पहला कोशन देखते हैं पहला कोशन है आपका हेथ घाट पर टिपड़ी करें किस पर बोल रहा है हेथ घाट पर टिपड़ी करें इसका आंसर रेटिंग करने का प्रयास बहुत ही कम लोगों नहीं किया था एक या दो लोगों ने इसके आंसर रेटिंग की थी ठीक है चले हेथ घाट की बारे में हम कोई भी आप questions लिख रहे हैं उसमें उसको define करें कि वह belong कहां से कर रहा है ठीक दूसरा उसमें point out करें कि उसका location क्या है क्योंकि 36 गड़ में अगर आप किसी physical division या physical अगर आपको exactly अगर पता है तो exactly पता होने के पस्चाथ ही आप उसके other features को बता सकते हैं ठीक चलिए तो सबसे पहले हम समझते हैं यहां पर हेदगाट के बारे में तो थोड़ा सा देखिएगा यह यह मैंने बनाया जस्पूर सामरी पार्ट ध्यान देंगे जस्पूर सामरी पार्ट में यह वाला जो पार्ट है यह एंड दीजवन ठीक यह वाला जो पार्ट है आपका यह है जस्पूर पार्ट करेक्ट होती बात यह वाला है आपका पंडरा पार्ट करेक्ट यह वाला है आपका सामरी पार्ट ध्यान पार्ट है मैंने उसको बनाया नहीं तो यह सा लाम्री पार्ट यह कहां पर आपका बल्रामपूर के मनोरा एवम बगीचा वाले तसिल पर आपका इसके नीचे यानि यह टोटल हाइट जो है 600 मीटर नीचे और यह वाली जो हाइट है लगबंग 200 मीटर ठीक तो जस्पूर पार तो ध्यान रखेंगे कि जो हेद घाट है उस लाईन में आप लिखेंगे हेतो जो की एए उप्विभाजन त्हीत इस प्राकरतिक व्राजन केए इक उप्वेजन के रिइवर मने ने बताया उस इग्जामिनर को कि मुझे पता है कि हेद घाट जो है यह जस्पूर सामरी पार्ट के अंतरगात आता है इसलिए आप बाकी की तरफ मंध्यान दे मैंने पहले ही उसे लौक कर दिया कि भाईया कि जस्पूर के अंतरगाती इसको समझना है ठीक तो पहले तो लॉक करें उसे तो हेद घाट एक उपी भाजने जस्पूर सामरी पाठ का जिसका अन्य नाम जिसका अन्य नाम क्या है जस्पूर पाठ या निम्नगाड भी है लिख दिया यहां ता उसके बाद नेक्स आप लिखें कि इस छेत्र पे यह जो छेत्र है यह छेत्र 36 गड़ के उत्तर पूर्वी दिसा में इस्थित है ठीक अगर मैं बात करूँ इस तरह से अगर मैं 36 गड़ को बनाओ आप इसको मैप के थूँ भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं ध्यान रखें जब आप मैप ब वाले छेत्र में हमें इव एवं मैनी घाटी भी मिलती है जो उस छेत्र को हम काक्या छेत्र भी क्या कहते हैं उसके आप कुछ तसिल लिख लेंगे यहां पे नॉर्मल लेवल पत्थल गाउन दुलदुला फर्साबार आप तसिल लिख लेंगे और इस थार्टी वर्ट में आपका ये हेद घाट क्या हो जाता है खतम हो जाता है साथ ही question next पूछ सकता है आप 15 पार्ट को explain करें तो बताइए कि कौन से जीले पे कौन से तसिल पे और कहां पर है सामरी पार्ट पर भी question ये पूछ सकता है ठीक चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स oxygen देखते हैं यहां पे next question है आपका कि रिहन बेसिन पर टिपड़ी करें ठीक है की बोल रहा है रिहन बेसिन पर टिपड़ी करें तो रिहन बेसिन आपको जैसे की map में दिख रहा होगा map में आप ध्यान से देखिए एक map यहां पर शो हो रहा ह है आपको मैप में वहाँ पर आप देख सकते हैं रिहन नदी निकली वी और रिहन नदी के साथ बेसिन बना हुआ है कनार बेसिन बना हुआ है साथ मुदर देख रहे होंगे आप 15 पार्ट वैगरा सारी चीज़े बनी हुई है ठीक तो ध्यान दीजेगा यहाँ पर बोल रहा है ठीक है चलिए तो याद रखे हैं कि रिहन पेसिन जो है वो रिहन नदी के कारव बनती है मैं जब आंसर देख रहा था discussion community पे वहाँ पे बहुत साले लोगों ने ये किया है कि वो रिहन नदी के बारे में explain कर रहे है कि रिहन नदी मतिरिंगा की पारड़ी से निकलती है उत् इसितने बसी ये गलत है ये करेक्ट है की रिहन नदी के द्वाड़ा रिहन बेसिन का निर्माड होता है अब रिहन नदी का रोल खतम द सब नहीं बनेगा इसका पहरा लाइन आप देख सकते हैं कि रिहन बेसिन रिहन बेसिन का जो निर्माड होगा ठीक तो रिहन बेसिन का निर्माड जो होगा रिहन नदी के द्वारा होता है रिहन बेसिन का निर्माड रिहन नदी के द्वारा होगा अब इसमें अगर मैं होता है जो की जो की 36 गड़ के उत्तर में जो की 36 गड़ में उत्तर में इस्थित है अब मैंने क्या क्या उत्तर में ले गया यानि कि इधर से कोई मतलब नहीं तो 36 गड़ में उत्तर में इस्थित है तो उत्तर में कहां कहां इस्थित है तो 36 गड़ के उत्तर में प्रमुक में विस्तरित है बनरामपु सूरजपु लिखा तो यहां पर आप लिखने क्या तहसिल को वाडरप नगर एंड प्रतापपुर के बारे में इसके साथ ही यह जो रिहन बेसिन है यह मुख्य रूप से तिन राजियों में फैली हुई है जिसमें 36 गड़ MP and UP में भी क्या है यह फैली हुई है ठीक और उसके बाद लिख सकते हैं कि रिहन बेसिन को ही हम कौन सी बेसिन कहते हैं सिंग्रॉली बेसिन भी कहा जाता है क्योंकि यह जब MP में जाती है तो यह सिंग्रॉली एवं बैढ़न वाले छित्र में काफी एरिया में यहां पर फैली हुई है करेक्ट होती बात यहां तक तो यहां तक आप चीजों को समझ ले दें सांथी सांथी की हाइट ऑना एवरेज हाइट आप बता सकते हैं दो सो हस से लेकर तीन सो मीटर तक कोशिश करें उसे और गोल मटूल बातों से ना घेरें किसी भी आंसर को चेक चलिए अब हम देखतें क महानधी बेसीन जैसी कि मैंने आपको बताया था महानधी मैदान क्या वो लेंगे 36 गड़ का मैदान ठीक जब हम मुबाइल कोर्स में महानदी बेसीन वाले पार्ट में जाएंगे अगर आपके पास मुबाइल कोर्स है तो वहाँ ए 36 गड़ के मैदान को मैंने काफी डिस्क्राइब में बताया हुआ है वहाँ पर मैंने ये भी बताया कि अग पाग में बाटे बाइफर्केट करते हैं पहला भाग जो होगा उसको मैं बोलूँगा बिलासपूर राइगर प्लेन एंड सेकंड पार्ट होगा आपका दुर्ग राइपूर प्लेन यहाँ पर यह कोश्चन दुर्ग राइपूर प्लेन नहीं पूछा है यहाँ पर कोश् बनाया महा नदी कःक्ष तो यह जो भाग है यह आपका विलासपुर राइगड़ पलें करेक्ट तो दो प्लें है इसको हमको बाइफरकेट करना तो ध्यान रहेंगे इसको मैं तीन भागों बाइफर्केट कर लेता हूँ धिलासपूर प्लेन ठीक दूसरा मैंने ले लिया कॉरभा प्लेन के मैंदान को याद रहें कॉलेन इस यह इस तक कमबिनेशन व बैस पूर प्लेन को बात करें टेक अगर नदियों की हिसाब से बात करें तो बिलासपूर प्लेइन जो है वह मन्यारी और लिलागर के मद्य के प्लेइन को बोलेंगे तो प्रमुक नदी बिलासपूर प्लेइन के हो जाएगी अरपा, कॉर्बा का पठार जो है इसकी प्रमुक नदी हो जाएगी हस्देव और राइगर प्लेइन के अगर मैं बात करूं तो यह एक तरफ हस्देव नदी से और दूसरी तरफ केलों नदी से घिरी होई है और इसकी प्रमुक नदी जो इसके मद्य से होकर भहती है वह आपकी माण नदी तो इस तरीके से मैंने बिलासपूर राइगड प्लेन को तीन भागों में बिलासपूर प्लेन, कोर्बा प्लेन और राइगड प्लेन में बाइफर्गेट किया तो इसको लिखेंगे कैसे तो सबसे पहले लिखेंगे बिलासपुर राएगट प्लेन 36 गण मैदान का एक भाग है जो प्रमुग रूप से बिलासपुर जांगीर चांपा राएगण एम कॉर्बा जीले में विस्तरित है पहला हमने उसको decide कि इस location में यह क्या है यहां पर है तो पहले तो बताना है कि इस location में भईया जो आपने examiner साहब आपने जो question दिया है वो यहां पर हमने बता दिया अब बताने के पश्चान हमें देखना है कि यह बिलासपूर जानगीर यह सारा कुछ जो है याने कि बिलासپूर रायगड प्लेन जो है यहां से कौन-कौन सी नदिया भथथी है और इन नदियों के द्वारा इस इस प्लेन का क्या होता है निरमाड होता है तो पहले मैंने location बताया location के बाद मैंने district बताई और district के बाद मैंने बता दिया यह यह चीजें होती है अब माल रही है 60 वर्ड में question पुछता तो explain कर दो बिलासपूर प्लेन को explain कर दो कोर्भा प्लेन को explain कर दो राइगर प्लेन को यह 60 वर्ड भी बन सकता है और इसके बाद यह 100 वर्ड भी बन सकता है तो ध्यान दे साथ ही आप बता सकते हैं आप प्रमोगरुप से कड़पा चटाने हैं प्रमोगरुप से लाल पीली मिट्टी है और साथ ही साथ यहां पस्षी चाई की सुईधा अधिक होने के कारण जो जानजीर यानि की जो मेरा जानजीर वाला छेतर है वह धान की पैदावार में सबसे ज तो एक वर्ट्स आता है कि रिड बिट्विन दा लाइंस तो हमें समझना होगी दो लाइन के बीच क्या सार्थक सब्द हम निकाल सकते हैं नेस्ट कोशन देखते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जल विभाजा क्या होते हैं यानि कि water separator के बारे में यहां बात करने की बात कर रहा है तो water separator वाला जो कोशन है यह भी आपका two marks and 30 words का है ठीक है तो two marks 30 words का यह कोशन है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना होगा ऐसी प्राकृतिक सन्रचना पहला लाइन में आप लिखेंगे ऐसी प्राकृतिक सन्रचन जैसे परवत, पठार, पहाड जो दो जल छेत्र या अन्य दो अपवाह तंत्रों को विभाजित करता है कि ऐसी प्राकृतिक सन्रचना जैसे परवत, पठार, पाठ, पहाड दो जल छेत्र या दो अपवाह तंत्रों को विभाजित करता है वाटर सेपरेटर या जल विभाजक कहलाता है चत्तिस गड़ में प्रमुक रूफ से कुछ जल विभाजक हमें देखने को मिलते हैं जैसे इस्टन बगेलखन प्लेट यू सोन ड्रेनिस सिस्टम एंड महानदी ड्रेनिस सिस्टम के मद्या एक है आपका केसकाल वैली ठीक तो केसकाल वैली जो है वह है महानदी बेसिन और इंद्रावती बेसिन के मद्या फिर बात करते हम लोग यहाँ पे देवगड की पहाड़ी ठीक जो की गोपद रीवर और हस्देव रीवर के मद्या फिर हम बात करते हैं राजहरा की पहाड़ी तो राजहरा की पहाड़ी जो है वह है आपकी खरखरा एवं तान्दूला के मद्या water sprayer का काम करेंगे फिर याद रखेंगे मैकल रिंज मेकल रिंज में आप दो चीज़ें ले सकते हैं जैसे कि पहला लेंगे आप रिवर के मामले में मैंने जल छेतर ही बोला आप वात अंतर ही बोला है वेन गंगा एंड शिवनात ठीक है और ड्रेनिस सिस्टम की बात को अच्छा वेन गंगा जो है वह सहाय एक किसी नहीं आंसर लिखा था कि वेन गंगा इस तोटली रॉंग में गंगा है अप किसकी और वेन गंगा की शायक नदी है जो चतिर्वर से निकलती हुआ है बाग नदी जो की राजननद गाउंजीले से निकलती है तो मैकल रेंच वेन गंगा शिवनात अगर ड्रेनिस सिस्टम की बात करूं तो इध्यान रखेंगे नर्बदा ड्रेनिस सिस्टम एंड आपका क्या हो जाएगा महानदी ड्रेनिस सिस्टम ठीक तो इस तरह की से इतने वाटर सेप्रेटर है और इस तरह डिफाइन करके आप इसको लिख सकते हैं यह 30 वर्स पे था और मेरे ख्याल से आप इसे 60 वर्स म लिए नेक्स कोश्चन की तरफ हम रुख करते हैं तो कोश्चन नमर फाइब जो है वह है आपका दंड कारने में इस्थित उत्तर पुर्वी पठार पर दिस्तरित वर्णन करें यह जो है यह है चार मार्स का और 60 वर्स पे हमें से एक्स्प्रेंट करना है तो पहले समझते ह बोल रहा है कोश्चन दंड कारने में इस्थित उत्तर पुर्वी के पठार को तो एक्जामिनर क्या जानना चाहता है वह पहला लाइन में तो यह जानना चाहता है कि आपको पता है कि उत्तर पुर्वी पठार है क्या तो दंड कारने चेत्र में उत्तर पुर्वी पठार के पारे में हमें लिखते हैं पहला लाइन फिर हम मैप से समझेंगे फस डंड कारण्य में डंड कारण्य में स्थित बस्तर के पठार की स्थिति या अवस्थिती जो है वह डंड कारणी के उत्तर पुर्वी दिशा में है इसलिए बस्तर के पठार को हम उत्तर पूर्वी का पठार भी कहते हैं अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मैप बना कर ठीक है तो यहाँ पर आप समझेगा इसके आगे यह एक लाइन हो गया एक से डेड़ लाइन उसके बाद हम नेक्स डेड़ दो लाइन को एकस्प्रेंट करेंगे अब इस उत्तर पूरी पठार का जो विस्तार है वहाँ प्रमू करूप से कॉंडागाओ एम साथी साथ कहां पर है ना कौए हम ने पहले इसका लोकेट कर दिए लोकेट करने का तो उसका भाउंडरी कर देतें कि यहाँ पर यहां पर यह पर है जब तक कि जो aspirant है वह एक unidirectional है यानि एक direction में सोच रहा है ठीक क्योंकि वो तो बैठा ही है कि आपके paper को काफी अच्छे से examine कर सके तो इसकी सुरुवात होती है इसकी सुरुवात लिख सकते कांकेर के दक्षडी छेत्र से अर्थार के सकाल घाटी से यानि कि इस उत्तर पुर्वी पठार के उत्तरी छेत्र में के सकाल घाटी दक्षडी भाग में तेलीन घाटी ठीक उत्तर पश्चिम में ठीक उत्तर पश्चिम में मतला घाटी और 37 इसमें हम लिख सकते हैं दक्षिड दक्षिड पश्चिम में टंग्री डोंग्री की पहाडी या इसे ही बोला जाएगा बस्ता नार घाटी ठीक बस्तर नार घाटी अवस्तित है तो इस तरीके से हमने पूर्वी पहला हमने क्या बोला के सकाल घाटी दूसरा हमने बोला तेलीन घाटी फिर मतला घाटी पी टं जो लाइन में आप एक्स्प्रेंट करें कि इस उत्तर पूर्वी का जो पठार है या प्रमुक रूप से ग्रेनाइट निस्की चट्टानों से निर्मित है यहां पर काफी ज्यादा क्या बनी हुई है कागारे बनी हुई है जिस पर से होकर बहुत सी प्रमुक नदिया बहती ह ठीक और बस्तर में प्रवेस करती है इसको आप लिखे मेंशन करें इंद्रवधी नदी के बारे में इसके साथ आप कह सकते हैं कि यह जो मेरा उत्तर पूर्वी के पठार है यहीं पर बस्तर का कस्मिर जिसे हम विंता घाटी भी कहते हैं वही वह भी किसमें है आपका इसी उत्तर पूर्वी के पठार में तो इस तरह हमने यहां पे दो लाइन दो लाइन एंड टू लाइन को यूस्ट किया और यह आंसर आपका कम्प्लिट हो जाता है ठीक और साइड में आपको इमेज यहां पर दीख रहा होगा यहां इमेज कौन सा है इसके बार नेक्स कोशिन है कि शिवनाथ पार के मैदान को explain करें तो यह भी क्या आपके four mark 60 word पे शिवनाथ पार के मैदान को explain करें four mark 60 word तो ध्यान देंगे आपको map में दिख रहा होगा map में जो blue वाला आपको दिख रहा है मैकल रेंज में आप जड़ा देखिए वह वहीं पर रहेगा तो उसी तरह से हम यहाँ पे ड्रॉ तो नहीं करेंगे लेकिन हम उसे थोड़ा सा explain करने की कोशिश करते हैं अब जैसे कि मैंने पहले बताया आपको महानदी बेसिन महानदी बेसिन में ही मैंने अपको बताया एक सिवनाद का मैंदान और छतीस में मैंने आपको अपको बताया था बिलासपुर रायगड़ का मैदान और उर इक बताया तो याद रखेंगे जो मेरी दूरंग राइपूर plane है तो दुर्ग राईपुर plane तीन भागों में bifurcate होता है पहला होता है महानदी शिवनाद दुवाब का छेत्र फिर ये होगा सिवनाध trans plane या इसे सिवनाद पार का मैदान कहेंगे और महानदी शिवनाद दुवाब के पुर्वी हिस्से में आपको महा नधी ट्रांस प्लेन या महा नधी पार can मैदान मिलेगा तो यह कोश्चंज जनरेट जो हुआ हो यहां से हुआ है इसले हैं इसको हम इस तरीखे से लिखेंगे ठीक तो चलिए तो यह मैनने आपको एक महा नधी बफी बना दिया ठीक महा नधी बनाने के बाद यहां पर इसको लिखेंगे कैसे इसको लिखने के लिए हम यहां पर ऐसा कर सकते हैं कि शिवनाद ट्रांस प्लेन या शिवनाद पार का जो मैदान है इसके पूरवी हिस्से पे तो शिवनाद इसडी और यह वाला जो हिस्सा होगे मैचल रेंच पहले ये दोनों को करें कि स्यीवनाफ ट्रांस प्लेंच पूर्वी इस्से महानती शिवनाद दो आप एवन सिवनाफ ट्रांस प्लेंच के पस्सीमी हिस्सेइए आपको मैकल का एक पार्ट है यह आपके चोईस है कि आपको क्या लिखना है ठीक उसके बाद तीसरे लाइन पर आप लिखें यहाँ पे आपने इसके लोकेशन बता दी अब लोकेशन बताने के अब उसके अंदर चलते भई यह उसका फॉर्मेशन कैसे हुआ तो शिवनाट ट्रांसप्ले लिखेंगे शिवनाट ट्रांसप्लेन या शिवनाट पार के मैदान का निर्माड शिवनाट की जो सहायक नदिया है यह हम बोल सकते हाफ नदी आमनेर नदी मुसका पिपरिया नदिया ठीक इन सब नदियों के दौरा जो की सिमांत उच भूमी से बहते हुए शिवनाट की स सहायक नदिया बनती हैं उनके दौरा यहां पर इस्थिद्भूगार्भिक रुप से कडपा चटानों का अप्रदन के दौरा इस मैदान का निर्माड होता है देखो कनेक्ट किया है हमने शिवनाट लिया शिवनाट की शहायक नदि नहीं उस नदी के दौरा अप्रदन भी करवाया किसको अप्रदन करवाया कडपा करवाया लॉजिक समझे याद ना करें लॉजिक समझेंगे तो हर जगा इंप्लिमेंट करेंगे और यह याद रहेगा लॉजिक की क्यों इंप्लिमेंट हुआ तो उनके द्वारा जो सहायक नदियां थी उनके द्वारा इन कडपा चट्टानों का अप्रदन होता है और कडपा चट्टानों के अप्रदन होने से इस मैदान का क्या होता है निर्माड होता है उसी प्रकारदे जब में महानदी ट्रांस्प्लेंड लिखूंगा याद रखना महानदी ट्रांस्पन लिखूंगा तो लिखूंगा कि धमदरी महासमुद उच भूमी से बहने वाली नदियां एवं जो महानदे ट्रांस्प्लेन की सहायक नदियां है उनकी द्वारा चट्टानों के अप्रदन से महानदे transplant का क्या होता है निर्माण होता है ठीक तो यह हमने शिवनाद transplant के लिखा और साथ ही सहनाब लिखेंगे यह जो मेरा मैदान है इसका निर्माण मैकल रेंग की पुरुवी हिसे अर्थाद वरिष्टी छाया प्रदेश में होती है तता यहां पर नदियों के द्वारा नदियों के द्वारा जो डखन चटान है उनका भी अप्रदन होता है और हमें यहां पर काली मृदा के भी प्राप्ती होती है इसलिए इस छित्र में हमें चना एवं रभी फसलों की अधिक्ता देखने को मिलती है तो में लिए आपको शिवना ट्रांस्प्रेंग को एक्स्प्रेंड करना था छे लाइन आपको लिखने हैं की पॉइंट पकड़े क्योंकि जब तक आप लॉजिक नहीं पकड़ेंगी वह आया कहां से तक अब अंसर राइटिंग करने में थोड़ा सा असक्षम हों अगर मुबाइल को उस नहीं भी ले पाते तो कोशिश करनेुग कि किताबें पढ़ें बहुत सारी किताब हैं 26 ज़ेश करें बहुत सारी लोगों ने कमेंट में पूचा था कि से कोई किताब को Аथेंटिक बता बताएं ऑथेंटिश्टी सी पर तो कोई किताब ऐसी मुझे नहीं लगी अभी तक लेकिन कोशिश जारी है कि चीजों को आपको जो रिप्रसेंट किया जा रहा है उसमें authenticity authenticity के पीछे यह होता है कि आपको एक प्रमाड दिया जाए तो हम तभी उसको authentic मानेंगे तो हर चीज की पीछे हम प्रमाड देने की कोशिश करेंगे आप उसे 7 धरातली उचवस्ता के अधार पर 36 गड़ को कितने भागों में विभाजित किया गया है ठीक इसमें ज्यादा कुछ बताने की जोरत नहीं है ठीक है धरातली उचवस्ता के अधार पर बताना है ठीक अब इसकी अधार पर एक बता देते हम पहाडी छेत्र दूसरा बता देते एक पठारी छेत्र, तिसरा बता देते हैं पाठ छेत्र और चौंथा बता देते हैं मैदानी छेत्र सबसे स्टार्टिक में मैंने आपको बताया था इसको आप लिख सकते हैं और जितने भी वर्ड में बोल रहा है कौन कौन सी पहाड़ी है लाइक देवगड की पहाड़ी ठीक पठार कौन सा है यहां पर आजाएगा सोनट का पठार पार नहीं है मैदानी छेत्र कौन सा है रिहन बेसिन जगर यहां पर आजाएंगे जस्पूर सामरी पार्ट में कोई पहाड़ी नहीं मिलेगी पठारी भी मिलेगी पूरा पार्ट मिलेगा मैदानी नहीं मिलेगा महा नदी बेसिन में आप ले सकते हैं फ्रंटेयर हाई लेंड्स में यहां पर आ जाएगा पठारी छेत्र में चीक मैदानी छेत्र में पूरा जाएगा वहां पर पार्ट नहीं मिलेगा और पठार भी आपको नहीं मिल एक पहाड़िया मिलेगे वॉट्वर बैलाडेला के पहाड़ एक सारी अबुजमार के पहाड़ तो इस तरीके से यहीं से निकालके इनको शोओने करना है आपको इनी से उन चीज़ों को निकालके बाइफर्गेट करके लिखना अब पहाड़ी चेत्र की बात करेगा तो यह सारी पहाड़ी चेत्र पठारी बुलेगा तो यह किवल यहीं पर मैदानी बुलेगा तो यह है ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आप इन चीज़ों क्या क कर सकते हैं तो गाइज नेक्स कोशन जो है वह है आपका 15 मार्ट का 175 का कोश्चन है कि 36 जो भू इस्थलाक्रितियां है यहां के इतिहास को किस प्रकार से प्रभावित करती हैं अब यह जो कोश्चन से कोश्चन को लिखने कि कई तरीके हो सकते हैं या तो आप पारगराप में लिखें या तो आप व्याइन दिजियेगा यह कोश्चन में दो चीजे होना चाहिए आप भी कहीं भी पढ़ते हो या खुद से पढ़ते हो तो पहले इतिहास के पहले वाहां जोगरफ भी पढ़ाया जाता है तो चलिए बात करते तो भूई स्त्रलाक कृतियों के बारे में आपको पता है और यहां की इतिहास कारों के बारे में आपको पता है बस इन दोनों के मध्य संबढ़ इस्थापित हमें करना है तो इसमें पहले कुल ये 150, 175 वट गाँ माल लेते, इस में 17-18 लाइन होंगी तो हम दिमाग में रखते हम कितने dimensions को इसमें टच करने वाले हैं याद रखेगा कि जो भी अगर आप paragraph में लिखते हैं दियान रखे पहला paragraph कैसे balance answer लिखा जाता है कैसे उसे प्रमाडित किया रहेंगे और balance कैसे करेंगे संतुलन कैसे बनाएंगे इन दोनों में इसकी बात कर रहा हूं अगर आप paragraph में लिखते हैं तो definitely याद रखे 30-30 words के paragraph बना सकते हैं जिसमें 5 paragraph बनेंगे या 3 paragraph बनेंगे तो हर paragraph में एक पाट आपका भूगल से संब्धित और एक पाट आपका इतिहास होना चाहिए अगर आप point wise लिखते हैं तो point number one, point number two, point number three, point number four and point number five तो मुझे यह लगता है कि दो से धाई line like तीन तीन लाइन आप इसमें input कर सकते हैं ठीक तीन लाइन हो सकता कोई दो लाइन हो सकता और इन में जहां जहां पर input करें तो कुछ भाग भूगोल को दिखना चाहिए और कुछ भाग आपका क्या दिखना चाहिए वहां का इतिहास दिखना चाहिए यानि कि भूगोल के करण impact वा वो दिखना चाहिए तो इस तरह से आप इसको पहले सोचे विचारे कभी भी जब बड़े words और बड़े marks की questions आते हैं उन्हें आप एक flow diagram बनाए पांच मिनट सोचे हैं और पांच मिनट सोचने के बाद दस मिनट में लिखें कोशिश ये करिएगा तो पहले आप इसके introduction में लिखेंगे इंट्रोडक्शन में ये लिखेंगे कि किसी भी छेत्री की जो भूई इस्थलाकृतिया होती है वह वहाँ के इतिहास एवं साथी साथ वहाँ की संस्कृति के मध्य संबन इस्थापित करते हैं चतिस गड़ का या चतिस गड़ की जो भूई इस्थलाकृति है वह यहां के इतिहास को विभिन पक्छो पे विभिन पक्छो में प्राचिन काल से लेकर आदुनिंकाल तक क्या करती है प्रभावित करती है जैसे कि पहला यह आपने इंट्रोड दे दिया उसके पहले प्राचिन काल में जो सामन थे या जिन लोगों ने उन राजाओं को क्या की सहता पहुचाई उनके अंदर एक उत्सावर दन हुआ और यहां पर रिजिनल डाइनिस्टी या इस्थानी राजवनसों के उदै होने का भी एक प्रमोक कारण होता है तो यह जो एक्स्मिनेशन दिया मैंने यह अपने आप में कोश्चन हो सकता है हिस्ट्री पे कि छतिस गड़ में इस्था चतिस गड़ का जो बहुत आया छेत्र है वह पहाड इंपरवतें पठारों से घिरा हुआ है तो जब कल्चूरियों ने यहां पर आए याद रखेंगे दूसरा पॉइंट बता रहो जब कल्चूरी यहां पर आते हैं तो कल्चूरियों को गुरिल्ला युद्ध में किसी प अधान निकाला कि यहां पर छेत्र विसेश के कुछ प्रमुक लोगों से शाहता ली जाए और उन्हें एज़ा सामंद बनाया जाए और धीरे धीरे यही सामंदी विवस्था यहां पर जमिनदारी विवस्था में बदलती है और जमिनदारी विवस्था होने के बाद हम दे जिसमें आपको सरगुजा तरप का बसर का अमध्य चत्तिजगड़ की रियासते होती हैं और जब और जब यहाँ पर हम स्वतंतरता आंदोलन के बारे में जब चर्चा करते हैं तब यह देखते हैं कि जिस प्रकार चत्तिजगड़ के आसपास के जितने राज्ये हैं वहाँ स्वतंतरता आंदोलन का जो प्रभाव था वो हमें चत्तिजगड़ में उतनी इंटेंसिटी के साथ नहीं दिखती रिजन यह था कि चत्तिजगड़ का या चत्तिजगड़ की जितनी भूमी थी उसमें 75% जो भूमी थी वहाँ पे जो अधिकार था वो जमिनदारों का अध पाई तो यह पॉइंट यह हो गया जिसको मैंने यहां पहाड़ परवत को लेके बताया तीसरा मैंने बताया यहां पर वन बाहुल यह चेत्र है पहाड़ परवत होने का वन बाहुल यह चेत्र होने के कारण यहां पर हमें एक आदिवासी संस्कृति क्या आदिवासी संस्क संस्कृति ट्राइबल कर्चर के बारे में भी पता चलता है यहां पर घोड़ी और हल्बी भत्री संस्कृति का भी हमें क्या दिखता है यहां पर प्रभाव दिखता है कि इस वन बाहुल्य होने के कारण ही आज हम बस्तर का इतिहास को पढ़ते हैं या बस्तर का इतिहास देखते हैं और Britishers के समय, Britishers की जब अधिसत्ता यहां पर आयते है उनके दोड़ा कुछ गड़े कानून बनाये जाते हैं सुरक्षा कानून को ले ले अन्य कानूनों को ले ले तब यहां पर जन जात्यों के दवारा विरोध किया जाता है और वे हमें यहां पर जन जाती विद्रों के रूप में देखने को मिलता है ठीक अब उसके बाद नेक्स आप यहां पर लिख सकते हैं कि चतिसगड़ की जो भू इस्थला कृतिया है वो हर प्रकार से यहां के इतिहास एवं संस्कृति को क्या करती है प्रभावित करती है चाहे वो मराठा क्यों ना हो क्योंकि मराठो का चतिजगर की तरफ आकरशित होना एक तरीकी से यहां के भागोलिक कारणक से संबन रखता है क्योंकि यहां पे जो चीजें थी यहां पे जो उबजाव छेत्र थे यहां पे नदी बैसीन के कारण जो अबजाव छेत्र थे यहां पर जो खनी संपदा थी जिसके कारण ही मराठा जो बुनदेल खन होटे हुए बंगाल जा सकते थे वो यहाँ पर 36 बड़ टन होके चले गए ठेक, तो अंदेखे और अंधेरे में ही कल्चूरियों की सत्ता यहाँ पर समाप्त कर दिया माराठो ने और उसका एक कारण था यहाँ पर उपजाओ मृदा का होना और साथ ही साथ यहाँ पर खनी समपदा का होना जिसकी कारण माराठे यहाँ पर क्या होते हैं आकरसित हो जाते हैं उसके बाद की स्टूरिया आपको पता है में लिए सारी डाइमेंशन और सभी पक्चो को क्या करना है सरफेशल लेवल पर कनेक करना है किसी पर्टिकुलर की बात नहीं किया इसने इसने आपके analysis की मांग किया कि actually मैं आपने उपको पढ़ने के बाद क्या करक्स निकाल यह नहीं कि आपने उसे याद कर लिया तो question को आपको समझना होगा चलिए तो उसके बाद last में लिखे अधा हम कह सकते हैं कि कि किसी भी छेतर की भूइस्थला करितिया के साथ ही साथ भौतिक भी भाजन वाले सारे questions, सारे प्रश्णों के संकलन का हम लोगों ने analysis किया और जितने भी मैंने questions आपको बता हैं उस पर भी आप answer writing करें और लिखें, लिखना ठीक है अगर किसी की prelims नहीं निकल रही है, इशू नहीं आप लिखते हैं कि अगर आपने decide कर लिया आपको PSC exams clear करने हैं तो यह अभी लिखें, बाद मैंने लिख लिख के practice करें, काफी अच्छा हो जाएगा ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं next video में तब तक के लिए धन्यवाद CGPSC की समपूर्ण तयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले